हाय फ्रेंड्स, चलिए आज हम Open burgers बनाएंगे। ये Burgers की फिलिंग बहुत ही हेल्दी बनी है। तो आप देख रहे हैं कितना टेम्पटिंग लग रहा है, मैंने इसे कट किया था। तो बच्चे तो इसको खा के एकदम खुश हो जाएंगे। तो पनीर को मैंने इस तरह क्यूब्स में कट कर लिया था और इसके अंदर अब हम लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा Chilly flakes, थोड़ा हरी मिर्च और थोड़ा सा चॉप किया हुआ लहसुन डाल देंगे। इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर देना है और फिर इसे आपको साइड में रख देना है। बच्चों के लिए बना रहे तो हरी मिर्च को आप स्किप भी कर सकते हैं। तो अब यहाँ एक कढ़ाई ले लेंगे, उसके अंदर दो टीस्पून के जितना मैंने ऑलिव Oil डाला है। आप चाहें तो कोई भी Oil यूज़ कर सकते हैं। अब हमने जो पनीर को मैरिनेट किया था वो इसमें डाल देंगे और इसे इस तरीके से चलाएंगे, थोड़ा सा कुक करेंगे इसे। तो इसमें एक बहुत ही अच्छा सा कलर आ जाएगा, एक अच्छा फ्लेवर भी आ जाएगा। अब इस पनीर को हमें फिर से अलग बोल में निकाल लेना है और सेम Oil हम यूज़ करेंगे। अगर Oil कम हो जाए तो थोड़ा सा आप Oil और ऐड कर दें। तो यहाँ पे Oil की जगह पे आप बटर भी यूज़ कर सकते हैं, वो भी बहुत ही अच्छा फ्लेवर देता है। तो यहाँ पे मुझे हेल्दी बनाना था तो मैंने ऑलिव Oil यूज़ किया है। अब इसे हम अलग निकाल देंगे। फ्रेंड्स, ये रेसिपी बहुत जल्दी बन जाती है, हार्डली इसे पंद्रह से बीस मिनट लगते हैं बनने में और आप इसे बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं। अब Oil कम लग रहा था तो मैंने थोड़ा और Oil ऐड किया है और इसके अंदर मैं फाइनली चॉप की हुई Garlic डाल दूंगी, यानी कि लहसुन डाल दूंगी। आप चाहें तो लहसुन को क्रश करके भी ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ थोड़ी सी हम हरी मिर्च और डाल देंगे और इसे चला लेंगे जब तक कि लहसुन की रॉ स्मेल नहीं निकल जाती है। और इसके अंदर हमें प्याज डालना है, तो प्याज को मैंने इस तरीके से फाइनली चॉप कर दिए थे। ये तीन से चार प्याज हैं और इसे आप कुक करें, बहुत ज़्यादा कुक नहीं करना है, सिर्फ ट्रांसक्यूलेंट होते हैं तब तक कुक करना है इसे। तो ये देखिए, ये कुक हो जाएंगे तो फिर इसके अंदर हम अपनी दूसरी चीज़ें डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने रेड, येलो और ग्रीन तीनों कलर की Bell peppers ले ली है। तो इसे हमें इसके अंदर डाल देना है और इसे चलाना है। इसे दो से तीन मिनट तक आप कुक करें। वैसे जो Bell peppers है उनका क्रंच अच्छा लगता है इसके अंदर, तो इसे हम चला लेंगे। ये रॉ खाने में भी अच्छी नहीं लगती, तो थोड़ा सा कुक करना इसे ज़रूरी हो जाता है। अब इसके अंदर हम डालेंगे ये Broccoli के फ्लोरेट्स। तो Broccoli के फ्लोरेट्स जो हैं वो मैंने छोटे-छोटे कट किए थे, जिससे कि ये Broccoli खाने में भी आ जाती है और बहुत ही अच्छी दिखती है दिखने में भी इसके अंदर। तो इन सबको हम मिक्स कर देंगे। फ्रेंड्स, आपने ये वाला बर्गर कभी नहीं खाया होगा, इस तरीके से इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
अब इसके अंदर मैंने दो टीस्पून के जितना जवार का आटा डाला है। आप चाहें तो जवार के आटे की जगह गेहूँ का आटा या मैदा भी डाल सकते हैं। तो इसे हम चला लेंगे, मिक्स हो जाएगा ये, तब इसके अंदर फिर दूसरी चीज़ें ऐड करनी है हमें। तो यहाँ पे अब हम एक कप के जितना दूध डाल देंगे। तो दूध से इसमें क्रीमीनेस आ जाएगा और ये खाने में बहुत अच्छा लगता है। अब यहाँ पे थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और डालेंगे, जिससे कि इसका कलर बहुत अच्छा आएगा। अब इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे इस तरीके से। और मिक्स करने के बाद हमें ये जो पनीर है वो डाल देना है, थोड़ा नमक डालना है स्वाद अनुसार। तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दें। और ये बहुत ही जल्दी गाढ़ा हो जाता है। आटा डाला है तो दूध अच्छे से सोख लेता है वो सारा आटा। तो अब हम पनीर डाल देंगे इसके अंदर। और एक मैंने यहाँ पे मैगी का वेजिटेबल क्यूब डाला है, वेजिटेबल स्टॉक का क्यूब आता है मैगी का, इस तरीके से वो डाल देना, इससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो इसे हम मिक्स कर देंगे और अब ये पनीर डाल देंगे। तो पनीर डालने के बाद हमारी फिलिंग एकदम रेडी हो जाएगी। अच्छे से इसको मिक्स कर दें ताकि पनीर में जो दूसरे वेजेस की कोटिंग है वो बहुत अच्छे से हो जाए। अब ये देखिए रेडी है हमारा ये फिलिंग। अब हम एक बर्गर बन लेंगे और इस तरीके से इसमें हॉलो कर देंगे, यानी कि एक गड्ढा सा बना लेंगे और ये बीच की ब्रेड निकाल देंगे। फ्रेंड्स, ये वाले जो बर्गर है बच्चों को बहुत पसंद आते हैं। अगर आप चाहें तो बर्गर को बीच में कट करके भी फिलिंग ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे बीच में मैं ये फिलिंग डाल दूँगी और उसके ऊपर एक चीज़ का क्यूब रख लेंगे और थोड़ा सा उसके ऊपर धनिया डाल देंगे। तो ये सब डालने के बाद आपको तवे में बटर डालना है थोड़ा सा और फिर इस बर्गर को आपको थोड़ा सा गर्म करना है, तो उससे ये खाने में और भी अच्छा लगता है। तो ये मैंने यहाँ पे बटर डाल दिया है। फ्रेंड्स, आप चाहें तो फिलिंग इस तरीके से ना करके आप बीच में लगा सकते हैं फिलिंग और एक चीज़ ऊपर डाल दें। तो यहाँ पे ये रेडी हो जाएगा हमारा बर्गर और फिर हम इसे कट करके सर्व करेंगे। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो फैमिली फ्रेंड्स में शेयर कीजिए ये रेसिपी और कमेंट सेक्शन में बताइए आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और भी ऐसी रेसिपीज़ के लिए मुझे फॉलो करें, लाइक करें, शेयर करें, बेल बटन का आइकन दबा दें ताकि मेरे न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको तुरंत ही मिले। मिलती हूँ और भी रेसिपीज़ के साथ। Thank you, take care.